नमस्कार, मेरा नाम वसु कटारा है। studyiq ias के इस सेशन में आप सबका स्वागत करता हूं हमारे यूट्यूब चैनल पर। सबसे पहली चीज, खबर क्या है? ये खबर जीएस पेपर 2 जो कि इंडियन पॉलिटी एंड गवर्नेंस के टॉपिक से जुड़ी हुई है और जीएस पेपर 1 इंडियन सोसाइटी से जुड़ी हुई है, जो कि इस प्रकार है। आंध्र प्रदेश के स्टेट waqf board ने एक फैसला लिया। उस फैसले में इन्होंने ahmadiyya Muslims को पहले तो नॉन मुस्लिम्स बोला, नॉन मुस्लिम्स बोलने की वजह से उन्हें Kafir बोला, उनको Kafir बोला गया, नॉन मुस्लिम्स बोला गया और कहा कि हम इन्हें मुस्लिम्स मानते ही नहीं है। Waqf Board एक ऐसी बॉडी है, एक ऐसी एडमिनिस्ट्रेटिव बॉडी है इंडिया के अंदर जो मुस्लिम्स की इस्लामिक प्रॉपर्टीज को, जमीनों को मैनेज करती है। हमारे देश में सेंट्रल गवर्नमेंट के लेवल पर एक सेंट्रल वक्फ काउंसिल भी है जिसका काम है हमारे देश के अंदर माइनॉरिटीज को, मुस्लिम्स को, जितनी भी उनकी प्रॉपर्टीज हैं उनको एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल कर सके मिनिस्ट्री ऑफ माइनॉरिटी अफेयर्स के तहत। अब आप कॉन्टेक्स्ट समझ गए कि क्यों न्यूज में था and with what authority Andhra Pradesh Waqf Board issued fatwa against the Ahmadiyya Muslims, जिनमें ahmadiyya Muslims को नॉन मुस्लिम्स कहा, Kafir कहा। सेंट्रल गवर्नमेंट ने यही तो क्वेश्चन किया है आंध्र प्रदेश की सरकार से। तो अभी आपने कॉन्टेक्स्ट समझ लिया, UPSC एग्जाम के लिए इसकी रेलेवेंस क्या है ये समझ ली। अब आप ये समझिए कि पूरी कंट्रोवर्सी किस तरीके से इरप्ट हुई, जहां पर मिनिस्ट्री ऑफ माइनॉरिटी अफेयर्स ने, केंद्र सरकार ने waqf Board के फैसले के ऊपर सवाल उठाया। मिनिस्ट्री ऑफ माइनॉरिटी अफेयर्स के जॉइंट सेक्रेटरी सीपीएस बख्शी ने एक पत्र लिखा, एक लेटर लिखा, और लेटर लिखा गया आंध्र प्रदेश के चीफ सेक्रेटरी को, के एस जवाहर रेड्डी को। अब सवाल क्या पूछा गया उस लेटर में? यही पूछा गया कि आपके राज्य सरकार में जो Waqf Board आता है उनके पास इतनी अथॉरिटी कहां से आई? उन्होंने तो अपनी आउट ऑफ अथॉरिटी जाकर ऐसा कोई फैसला लिया है और एक माइनॉरिटी कम्युनिटी से उनका अधिकार ही छीन लिया। और ये कोई आज की बात नहीं है, 2012, थोड़ा हिस्टोरिकल बैकग्राउंड देख लेते हैं। 2012 पहली बार 2012 के अंदर आंध्र प्रदेश स्टेट waqf Board एक रेजोल्यूशन लेकर आया था जिसमें उन्होंने पूरी ahmadiyya community को नॉन मुस्लिम्स बोल दिया। उसके बाद जो रेजोल्यूशन उनके द्वारा लाया गया था उसको कोर्ट में चैलेंज किया गया, मतलब कोर्ट में उसके ऊपर सवाल उठाया गया, एक लीगल चैलेंज शुरू हुआ। अब देखिए जो कोर्ट में लीगल चैलेंज शुरू हुआ उसका फैसला क्या निकला। आंध्र प्रदेश हाई कोर्ट ने एक ऑर्डर इशू किया कि ये जो रेजोल्यूशन Waqf Board ने पास किया है आंध्र प्रदेश की, ये सही नहीं है, and they suspended that resolution. उसके ऊपर उन्होंने एक इंटरिम सस्पेंशन लगा दिया, रोक दिया, ब्लॉक कर दिया कि ये चीज आगे नहीं चल सकती है। और ब्लॉक करने के बाद जब लीगल चैलेंज कर दिया था कोर्ट ने, कंट्रोवर्सी बढ़ती गई।
अब 2012 के बाद बात आई इसी साल फरवरी 2023 के महीने में। फरवरी 2023 के अंदर कुछ ऐसा हुआ जहां पर आंध्र प्रदेश हाई कोर्ट का जो पुराना ऑर्डर था उसको छोड़ते हुए आंध्र प्रदेश Waqf Board ने फिर से लेबल कर दिया ahmadiyya muslim community को एज काफिर्स और इनफिडल्स। कि फतवा जारी, जारी किया गया था जमात उल उलेमा का, जो फतवा जारी किया गया था उसमें यही बोला गया that Ahmadiyya community, Ahmadiyya community कौन है? इस्लामिक कम्युनिटीज, जो बाकी कम्युनिटी है शिया सुन्नी, उनसे अलग कैसे हैं? Ahmadiyya muslim, अहमदी मुस्लिम जिन्हें कहते हैं, they believe that Ahmad was divinely commission to be the true reflection of Muhammad. जो मोहम्मद एक गुरु, एक गुरु के तौर पे आप दे सकते हो, एक पैगंबर के तौर पे दे सकते हो, प्रॉफिट थे, राइट। उनके प्रॉफिट के बाद अहमद को कमान मिली थी to establish the unity of God and to remind mankind of their duties. कि इस्लाम को आगे बढ़ाने के लिए पैगंबर मोहम्मद के बाद आगे मौका अहमद को मिलना चाहिए था। अहमद कौन थे? Who was divinely commissioned, who was commissioned was by God, जिनको भगवान ने जिम्मेदारी दी है, ईश्वर ने जिम्मेदारी दी है, उनको वो अपना मसीहा मानते हैं। शुरुआत इसकी इंडिया के पंजाब में हुई थी आज से लगभग 100-150 साल पहले। मिर्जा गुलाम अहमद के द्वारा ये school of thought, Ahmadiyya school of thought India में बनाया गया था। ठीक है जी। अब क्योंकि रिलीजियस डिफरेंसेस हैं, उस वजह से जो बाकी मुस्लिम कम्युनिटी है, ahmadiyya Muslims को वो इक्वल दर्जा नहीं देती, और वही डिस्क्रिमिनेशन आपको देखने मिलेगा आंध्र प्रदेश Waqf Board के फैसले में भी उजागर हुआ है, जहां पर आंध्र प्रदेश Waqf Board ने साफ अपने रेजोल्यूशन में उनको एक तरीके से इनफिडल, एक तरीके से Kafir बोल दिया। Kafir मतलब वो लोग जो उनकी रिलीजियस आइडियोलॉजी के साथ एकजुट नहीं है, जो उनकी रिलीजियस आइडियोलॉजी के साथ एकमत नहीं रखते। 2023 में ऐसा गया। ऑल्सो एक बार ये ऑर्डर निकाला गया, रेजोल्यूशन निकाला गया कि हम नहीं मानते, मिनिस्ट्री ऑफ माइनॉरिटी अफेयर्स ने अब जाकर दो दिन पहले 20 जुलाई को एक फॉर्मल कंप्लेंट जारी करी है, एक फॉर्मल कंप्लेंट जारी करी है Ahmadiyya community, Ahmadiyya Muslim community के कहने पर, who are protesting against the decision of the Waqf Board. Ministry ने यह भी कहा अपने लेटर के अंदर आंध्र प्रदेश Waqf Board के ऊपर सवाल करते हुए कि किस तरीके से आप Qadiani community, Q A D I A N I, Qadiani community, ये अब उस रिलीजियस ग्रुप के अंदर एक आने वाली कम्युनिटी है, आप कैसे कदियानी कम्युनिटी को Kafir कह सकते हैं? 2009 में ये फतवा जारी किया था जमात उल उलेमा के द्वारा।
और इसके खिलाफ सेंटर गवर्नमेंट ने अपील करी कि कैसे कर सकते हो आप, you have no decision, you have no right, you have no authority to take any decision basically. और Waqf Board के इसी फैसले को क्वेश्चन उठाए सेंटर की मिनिस्ट्री ऑफ माइनॉरिटी अफेयर्स के द्वारा। उन्होंने कहा कि Waqf Board वक्फ एक्ट के तहत काम करते हैं, कानून है जो Waqf Board को कानूनी पावर देती है, एडमिनिस्ट्रेटिव पावर देती है मुस्लिम प्रॉपर्टीज को मैनेज करने के लिए, मुस्लिम एरियाज को मैनेज करने के लिए इनको प्रॉपर ये पावर मिली है। वक्फ या वक्फ का टेक्निकल मीनिंग समझो, मैं बहुत स्पष्ट रूप से इसका मतलब समझाता हूं। देखो, इस्लाम के अंदर दो सेक्ट हैं, सुन्नी और शिया। अब जैसे सुन्नी Waqf Board बार बार न्यूज में रहता है, सुन्नी Waqf Board एक बार न्यूज में इसलिए था because there was a claim. Claim किस चीज को लेकर, जो अयोध्या की साइट थी जहां पर कुछ लोग मंदिर कहते थे, कुछ लोग मस्जिद कहते थे, अब तो सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन आ ही गया है। सुन्नी Waqf Board ने केस किया था कोर्ट में कि अयोध्या एक जो अयोध्या का टेम्पल स्ट्रक्चर जो है वो एक मॉस्क है और उसको इलीगली गिराया गया। उन्होंने अपने एक सुप्रीम कोर्ट के केस में ये बात कही थी। सुन्नी Waqf Board इसलिए न्यूज में था कि whether there is a temple, whether there is a mosque, their objection what that there is a temple, एक मंदिर है यहाँ पर, तब ये न्यूज में था। अब वक्फ का मतलब समझो, property given in the name of God for religious और चैरिटेबल पर्पसेस। जैसे हिंदूज में श्राइन बोर्ड होता है, सिख रिलीजन में गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटियां हैं, शिरोमणि गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी, ऐसे इस्लाम में, इस्लाम के अंदर आपको Waqf Board देखने मिलेंगे। वो जमीन है, वो प्रॉपर्टी जो इस्लाम को बढ़ावा देने के लिए, जो चैरिटेबल चीजों को बढ़ावा देने के लिए मैनेज की जा रही है, ताकि वो प्रॉपर्टी इस्लाम को बढ़ावा देने के लिए इस्तेमाल की जा सके। अब इसमें कोई भी मूवेबल प्रॉपर्टी आ सकती है, इमूवेबल प्रॉपर्टी आ सकती है जो रिलीजियस और चैरिटेबल पर्पस के लिए डोनेट की गई है। बट अब इसकी देखरेख कौन करेगा? ये देखरेख करेगा Waqf Board, जिसको कानून के तहत बनाया गया था। 1995 में इसका कानून बनाया गया था। कोई भी जमीन, जैसे मैं, मेरे पास जमीन है, मैं इस्लाम से अगर बिलोंग करता हूं और मैं चाहता हूं इस जमीन का इस्तेमाल रिलीजियस पर्पस के लिए हो, तो मैं Waqf Board को डोनेट कर सकता हूं, दान कर सकता हूं। एक डीड बनेगा, एक इंस्ट्रूमेंट बनेगा, या Waqf Board अगर सोचती है कि ये इस्लामिक हिस्ट्री से जुड़ी हुई जमीन है तो वो ले सकती है हमसे। जैसे कई सारे मॉस्क हैं, मस्जिद हैं, कई सारे शेल्टर होम हैं, सराय हैं, कई सारे ग्रेवयार्ड हैं, कब्र खाने हैं, कब्रिस्तान हैं, एजुकेशन इंस्टीट्यूट्स हैं, कई सारे एजुकेशन इंस्टीट्यूट्स, मदरसा मकतब देखने मिलेंगे। इन मदरसा मकतब की जो जमीनें हैं या इन जमीनों से कमाया गया जो पैसा है वो Waqf Board संभालता है, जिसको रिलीजियस और चैरिटेबल पर्पस के लिए Waqf Board यूज करता है, राइट। एक बार आपने प्रॉपर्टी Waqf Board को दे दी या एक बार Waqf Board ने आपकी प्रॉपर्टी ले दी, एक बार उन्होंने ले ली है तो वो कॉन्टिन्यूअसली उनके पास ही रहेगी, ठीक है ना।
ये बात ध्यान रखिएगा। इसीलिए कानून के द्वारा ये बनाया गया है Waqf Board, जिसके अंदर कई सारे लीगल ऑफिसर्स हैं। एक सर्वे कमिश्नर है Waqf Board के तहत जो आके जमीन का इन्वेस्टिगेशन करेगा। अगर उन्हें लगा कि इस्लामिक रिलीजन से जुड़ी हुई है, वो जमीन को ले सकते हैं, वो विटनेस बुला सकते हैं कि आप बताइए बताइए बताइए, क्या यहाँ पे कोई इस्लामिक प्रैक्टिस होती थी, क्या यहाँ पे कोई दरगाह थी, क्या यहाँ पे कोई मस्जिद थी, क्या यहाँ पे कोई कब्रिस्तान था। तो लोगों से विटनेस भी मांग सकते हैं, एविडेंस भी मांग सकते हैं, राइट। वक्फ को मैनेज किया जाता है एक सुपरवाइजर के द्वारा, उस पोस्ट को कहा जाता है मुतावली, M U T A W A L I. तो इन्हीं के फैसलों को क्वेश्चन किया जा रहा है कि आप ahmadiyya ग्रुप को और जो जमातुल इस्लामी है उनके फैसले के द्वारा कैसे आप ahmadiyya Muslims को कैसे आप एक नॉन muslim community बोल सकते हो। और इसी पर क्वेश्चन उठाया गया है, जिस पर ऑब्जेक्शन उठाने की वजह से ये मामले को फिर से ओपन किया जाएगा। हो सकता है कोर्ट के अंदर भी जाए ये बैटल और इस पर फैसला आए सेंटर गवर्नमेंट के फेवर में, क्योंकि माइनॉरिटीज के प्रोटेक्शन के लिए जरूरी है। क्योंकि Waqf Board के द्वारा जो फैसला लिया गया है, Waqf Board ये कह रहा है कि सेंटर गवर्नमेंट का यहाँ पर कोई पावर नहीं है, लोकस स्टैंडाई नहीं है। लोकस स्टैंडाई का मतलब पावर होना, कि जैसे फॉर एग्जांपल दो लोगों के बीच में लड़ाई है तो तीसरा इंसान नहीं बोल सकता, तो Waqf Board आंध्र प्रदेश का हो सकता है ये बोले कि सेंटर गवर्नमेंट हमारे फैसले में आके इंटरफेयर नहीं कर सकती, they do not have the locus standi. Waqf act के तहत स्टेट गवर्नमेंट की जो बॉडी है, स्टेट Waqf Board है, वो किसी के रिलीजियस राइट्स को थोड़ी ना इन्फ्रिंज कर सकती है। कि मैं मानता हूं कि मैं muslim हूं तो आप आके मुझे मना नहीं कर सकते कि नहीं आप ये मत मानिए। आर्टिकल 25 से 28 इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का फ्रीडम राइट देता है, फ्रीडम ऑफ रिलीजन, धर्म का अधिकार। आप सोचते हो आप एक पर्टिकुलर रिलीजन से बिलोंग करते हो तो आप सोच सकते हो, आप चाहते हो उनकी पॉलिसीज फॉलो करना वो कर सकते हो, आप चाहते हो उस रिलीजन के आइडियाज को दूसरों में फैलाना, फैला सकते हो। इसीलिए तो मिनिस्ट्री कह रही है कि आपने अपने पावर से, अपने ऑब्जेक्टिव्स, अपने मैंडेट से बाहर जाकर काम किया है और एक तरीके से इससे हेट कैंपेन शुरू होता है, दुश्मनी पैदा कर रहे हो आप उस कम्युनिटी के लिए, आप इंटॉलरेंस, असहिष्णुता पैदा कर रहे हो उस कम्युनिटी के लिए। इसीलिए अब सरकार के द्वारा इस चीज को, इस मैटर को लिया गया। Centre government is managing this issue now. आशा करते हैं इसका एक समाधान निकल जाए शांतिपूर्वक तरीके से और ahmadiyya muslim community को अपना अधिकार मिले। इंडिया के अंदर ahmadiyya community काफी ज्यादा रिलीजियस डिस्क्रिमिनेशन पास्ट में भी सामना कर चुकी है। आशा करते हैं फ्यूचर में इसके साथ कम से कम डिस्क्रिमिनेशन हो और जो इक्वालिटी का अधिकार हर सिटीजन को, हर रिलीजियस ग्रुप को मिला है, वो अधिकार इनको भी मिल सके। शुक्रिया सेशन को देखने के लिए। आप मेरे साथ मेरे टेलीग्राम, मेरे सोशल मीडिया पे कनेक्ट हो सकते हैं। मेरा टेलीग्राम ग्रुप है वसु कटारा स्टडी आई क्यू, जहाँ से आके आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। ईमेल आईडी है Vasu dot Katara at the rate study I Q dot com. इसके साथ साथ आप UPSC की तैयारी कर रहे हो तो आप हमारी लाइव क्लासेस जो कि आज से ही शाम छः बजे से शुरू हो रही है, ढाई से तीन घंटे की। पहले आपको पॉलिटी कराया जाएगा, polity, history, economics, geography, ethics, internal security, international relations, disaster management, सारे सब्जेक्ट्स कवर कराए जाएंगे आपके लिए। और इसके साथ साथ हम आपको प्रीलिम्स की टेस्ट सीरीज, मेंस की test series, prelims crash course, mains crash course, daily answer writing practice program, prelims के बाद मेंस रेसिडेंशियल प्रोग्राम भी देंगे इन दिस कोर्स। आपके घर पे सारी बुक्स भिजवाएंगे। Everything whatever is necessary for the UPSC exam we will be discussing, we will be doing for you. तो इसका फायदा लेने के लिए आप स्टडी आई क्यू की वेबसाइट या ऐप पे जाके कोर्स में एडमिशन ले सकते हो। एडमिशन लेते टाइम मैक्सिमम डिस्काउंट लेने के लिए आपको Vasu live admission discount code use करना है, उससे आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा। उनतीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे का कोर्स मिलेगा, अदरवाइज फोर्टी फाइव थाउजेंड फीस है। मेरी पर्सनलाइज गाइडेंस मिल जाएगी। अगर आप मेरा कोड लगाएंगे तो it will help me in getting incentivized for my effort, and जो आपके द्वारा हमारे लिए ये कोड लगाने के बाद the, the help you will be doing, it is going to be helpful to us. तो इसका ज़रूर फ़ायदा लीजिएगा। मैं बस यही कहना चाहता हूँ, आपके द्वारा आपके पास ऑप्शन रहेंगे, बहुत सारे कोड्स अवेलेबल होते हैं, एडमिशन डिस्काउंट कोड, जो इस कोड मैक्सिमम डिस्काउंट देगा और मेरी पर्सनलाइज गाइडेंस दिलाएगा आपको, आपको गाइड करने में हेल्प करेगा, और उसके साथ साथ we also will be rewarded for it. तो आप उसको Vasu live admission discount code use करेगा। It's a very humble request, please do it. ये प्योर इंग्लिश के अंदर बैचेज है, बाइलिंगुअल है, प्योर हिंदी के अंदर बैचेज है, इनका फ़ायदा ले सकते हैं। शुक्रिया, धन्यवाद इस सेशन को देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you, good luck, good bye.